नमस्ते डियर व्यूअर्स, आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं Questionpaper Statistical Mechanics का। मेरे प्यारे व्यूअर्स, ये question paper recent question paper है 2022 का। तो यहाँ पर देखते हैं क्वेश्चंस में क्या क्या है ना। हम लोगों ने क्या किया है प्यारे व्यूअर्स, जो very short answer type question है उसका आंसर्स यहाँ पर लिख करके रखा है। शॉर्ट आंसर टाइप और जो लॉन्ग आंसर टाइप है उनको हम लोग केवल डिस्कस करेंगे जैसा हम लोग करते आ रहे हैं। बट आगे से हम लोग क्या करेंगे, इनके भी आंसर्स को आपको वीडियो है ना, ये जो हमारा वीडियो है उसी में प्रोवाइड करवाएंगे, ठीक है। तो चलिए, पहला जो क्वेश्चन है प्यारे व्यूअर्स वो है what is macrostate, है ना। देख लीजिए बेसिकली क्या होता है, जो मैक्रोस्कोपिक प्रॉपर्टीज होता है थर्मोडायनामिक सिस्टम का, उसको डिफाइन करने के लिए हमारे पास एक टर्म है that is macro state. Okay, फिर आपका define partition function. Partition function क्या है, है ना, यहाँ पे लिखा है हम लोगों ने कि a partition function okay describes the statistical properties of a system in thermodynamic equilibrium. Okay, आगे का क्वेश्चन है हमारा define phase point. Phase point क्या होता है, ओके, इसको आप, आपने पढ़ा है फेज पॉइंट को, इसलिए ये चीज़ आपके लिए हम लोग छोड़ रहे हैं, ठीक है। आगे का क्वेश्चन है हमारा give an example of boson particle. Okay, boson particles में कौन कौन से एग्जाम्पल्स होते हैं, उसमें से कोई एक एग्जाम्पल देना। हम लोगों ने यहाँ दो लिए हैं तो दोनों को आप ध्यान रख पाएंगे, फोटोन्स एंड ग्लूकॉन्स, ठीक है। आगे आपका what is Planck's law. Planck's law क्या होता है, है ना, that is यहाँ पे हम लोगों ने लिखा है कि Planck's law describe the spectral density of electromagnetic radiation emitted by a black body, okay, in thermal equilibrium at a given temperature T when there is no net flow of matter or energy between the body and its environment. This is what Planck's law says. Okay, आगे का क्वेश्चन है what is meant by an ensemble. यहाँ लिखा है हम लोगों ने, बेसिकली ये क्या होता है, कलेक्शन होता है large number of macroscopically identical but essentially independent systems का। आगे का क्वेश्चन है प्यारे viewers, give an example of fermion particle. देखिए फर्मियन पार्टिकल के एग्जांपल्स की अगर बात करें तो इलेक्ट्रॉन्स और म्यूऑन से यहाँ पर एक ही देना है, बट आप दो ध्यान में रखिएगा तो बेटर रहेगा, ठीक है। आगे का क्वेश्चन है write the expression of Stefan Boltzmann law. Stefan Boltzmann law का एक्सप्रेशन लिखना है, वो यहाँ पर है W is equal to epsilon sigma T पे पावर फोर। ऐसे बेसिकली जो एक्सप्रेशन गिवन होता है बुक्स में, वहाँ पर ये जो, ये जो ई है that is emissivity होता है, ये नहीं होता है, लेकिन हम लोग यहाँ पर लिए हैं क्योंकि ब्लैक बॉडी के लिए इमिसिविटी, इमिसिविटी का वैल्यू वन से इक्वल होता है और ग्रे बॉडी के लिए वन से कम होता है, ठीक है। अब आते हैं आगे। आगे का क्वेश्चन है आपका what is degeneracy. Degeneracy से जो है आप क्या समझते हैं, यहाँ पे थिंग्स को हम लोगों ने लिखा है। It means that है ना, there are more than one quantum states with the same sharply है ना डिफाइंड एनर्जी। ओके, या फिर आप ये भी कह सकते हैं गिवन आइगन स्टेट के कोरस्पॉन्डिंग जो आइगन वेक्टर्स होते हैं। ओके, सो ये, ये था very short answer type question, इसका आंसर यहाँ पर अवेलेबल है, ठीक है। एक आंसर हम लोगों ने आपके लिए छोड़ा है that is phase point, क्योंकि चूंकि फेज पॉइंट जो है आप जानते हैं, थिंग्स को आपने पढ़ा है, ओके, है ना। आ, एक और क्वेश्चन है वेरी शॉर्ट आंसर टाइप में, that is what is Entropy of a perfect gas. Okay, perfect gas का एंट्रोपी क्या होता है, ठीक है, तो उसे यहाँ पे हम लोगों ने लिखा है परफेक्ट गैस का एंट्रोपी, ठीक है। ये एक्स, ये एक्सप्रेशन है आपका परफेक्ट गैस के एंट्रोपी के लिए, ठीक है, चेंज इन एंट्रोपी का ये एक्सप्रेशन है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे हमारा जो शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है प्यारे व्यूअर्स, उसमें है आपका compare macro canonical, canonical and grand canonical ensemble. आपको पता है एनसेम्बल तीन प्रकार के होते हैं, है ना, जो एनसेम्बल होते हैं वो तीन प्रकार के होते हैं, मैक्रो कैनोनिकल, कैनोनिकल और ग्रैंड कैनोनिकल। इन तीनों के प्रॉपर्टीज़ को आप क्या करोगे, यहाँ पर कंपेयर कर दोगे बेसिकली, ठीक है। हम लोगों ने इस कंपैरिजन को एक वीडियो में डिस्कस किया है, आप देखना चाहेंगे तो लिंक नीचे मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से देख पाएंगे। अब चलिए देखते हैं long answer type questions. Long answer type question में सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो है derive Maxwell Boltzmann distribution law and evaluate the constants alpha and beta. मेरे प्यारे व्यूअर्स देखिए, basically Bose Einstein distribution law, Fermi Dirac distribution law और, और जो मैक्सवेल बोल्ट्जमैन डिस्ट्रीब्यूशन लॉ है, इन तीनों को आप देख लीजिए, तीनों में से कोई ना कोई एक जो है लॉन्ग आंसर टाइप में आता हो सकता है दो आ जाए, ओके, लेकिन तीनों से क्वेश्चन रहता है, ठीक है। तो यहाँ पर क्वेश्चन है आपका मैक्सवेल बोल्ट्जमैन डिस्ट्रीब्यूशन लॉ को डिराइव करना है। अब देखिए मैक्सवेल बोल्ट्जमैन डिस्ट्रीब्यूशन लॉ का जो आ, हमारा एक्सप्रेशन आता है, है ना, वहाँ अल्फा और बीटा मिलेगा आपको, उसमें अल्फा और बीटा का कॉन्स्टेंट्स, वो कॉन्स्टेंट्स होता है, उसका वैल्यू हमें यहाँ पर एवोल्यूएट करके दिखाना है। ऐसे जनरली अगर देखें तो डिस्ट्रीब्यूशन लॉ में निकालना नहीं होता, अगर आपको केवल डिस्ट्रीब्यूशन लॉ डिराइव करने के लिए कहे तब, लेकिन अगर अगर उसमें लिखा है कि evaluate the constants, then you have to evaluate it. आगे का क्वेश्चन है आपका discuss and explain Bose Einstein condensation. Bose Einstein condensation क्या है, you have to discuss it. Okay, fifth question है आपका derive Fermi Dirac distribution law. देखिए दूसरा डिस्ट्रीब्यूशन लॉ भी यहाँ पर है, जो फर्मी डिराक डिस्ट्रीब्यूशन लॉ है, है ना, जो फॉर्मूला है डिस्ट्रीब्यूशन फॉर्मूला, आपको उसी फॉर्मूले को यहाँ पर क्या करना है, डिराइव करना है। ओके, लगभग Maxwell Boltzmann distribution law, Fermi Dirac distribution law, Bose Einstein distribution law, इन सब का जो फॉर्मूला है लगभग सेम है, डेरिवेशन जो है फॉर्मूला का वो सेम है, है ना। एंड इसके बाद आपको चंद्रशेखर मास लिमिट को डिफाइन करना है, ठीक है। सिक्स्थ क्वेश्चन जो है प्यारे व्यूअर्स वो है derive an expression for entropy and thermodynamic probability. Okay, entropy और थर्मोडायनामिक प्रोबेबिलिटी के बीच एक रिलेशन होता है, that is S is equal to K log W, जहां पर एस एंट्रोपी होता है और डब्ल्यू जो है थर्मोडायनामिक प्रोबेबिलिटी होता है, के बोल्ट्जमैन कांस्टेंट है। इसी रिलेशन को यहाँ पर ऑब्टेन करना है एंड फिर इक्विपार्टीशन थ्योरम को यहाँ पर डिराइव करना है। बेसिकली डिराइव दिया हुआ है बट आप क्या करोगे, स्टेटमेंट दे करके इसका प्रूफ करोगे, ठीक है। सेवंथ क्वेश्चन जो यहाँ पर है प्यारे व्यूअर्स वो है आपका deduce Rayleigh Jeans law, Stefan Boltzmann law and Wien's displacement law from Planck's law. देखिए आपको क्या करना है, आपको जो है प्लैंक्स रेडिएशन लॉ जो है उसकी मदद से Rayleigh Jeans law, Stefan Boltzmann law और वेन्स डिस्प्लेसमेंट लॉ को डिराइव करना है, ठीक है। तो ये जो है ओवरऑल क्वेश्चंस हो गए किसका, Statistical Mechanics का। रिसेंट questionpaper है 2022 का। आशा ये चीज़ हेल्पफुल हुआ होगा discussion आपके लिए। ओके।